Hello guys, welcome back my YouTube channel Pratyaksh classes, class tenth chapter number eight trigonometry, प्रश्नावली आठ दशमलव एक का सिक्स क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर छः, यदि एंगल ए, कोण ए और कोण बी न्यून कोण है, न्यून कोण, न्यून कोण आप जानते हो, न्यून कोण वो कोण होता है जो नब्बे डिग्री से कम का होता है, वो न्यून कोण कहलाता है। जहाँ कॉस ए बराबर कॉस बी, तो दिखाइए एंगल ए बराबर एंगल बी। तो हमको यहाँ, यहाँ पे हमको प्रूफ करना है कि एंगल ए बराबर एंगल बी होता है या नहीं, और एंगल ए और एंगल बी एक न्यून कोण है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते गाइस। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो पहले इसमें एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे। इसमें एक डायग्राम ड्रॉ होगा इस टाइप से कि इसमें एंगल ए और एंगल जो बी है वो क्या है, न्यून कोण। न्यून कोण क्या होता है, जो नब्बे डिग्री का, नब्बे डिग्री से कम होता है। तो ये ए है, ये वी है और ये क्या हो गया, सी। तो ये हो गया नब्बे डिग्री से कम का न्यून कोण, ये हो गया एंगल ऑफ बी न्यून कोण। तो आप इसमें देखोगे जो आपको दिया है कॉस ए बराबर कॉस ऑफ बी दिया हुआ आपके पास, कॉस ए और कॉस बी आपके पास दिया हुआ है। तो आप देखेंगे कॉस ए और कॉस बी है, जिसको कि आप एंगल ऑफ ए बराबर एंगल ऑफ बी हमारे पास है। तो हम देखेंगे कॉस ऑफ ए बराबर कॉस ऑफ बी, तो कॉस ए, कॉस ए जो है, कॉस ए में क्या दे रहा है, एंगल ऑफ ए, ए के लिए कॉस क्या दे रहा है, कॉस क्या होता है, आधार बटा कर्ण। कॉस क्या होता है, आधार बटा कर्ण, किससे, लाल बटा कक्का से। कॉस क्या होता है, आधार बटा कर्ण। तो ए एंगल है, ए एंगल थीटा के सम्मुख की भुजा क्या होती है, लंब। तो कॉस में क्या बोल रहा है, आधार बटा कर्ण। तो ये लंब जो है ये तो नहीं आएगी, इसमें आएगा आधार। आधार क्या बन गया फिर, आधार बनेगा ए सी, ए सी अपॉन कर्ण, कर्ण सेम ही रहेगा ए बी, ए और बी। कॉस बी के लिए क्या रहेगा, cos of B, B angle के लिए थीटा के सम्मुख भुजा, थीटा के सम्मुख भुजा क्या होती है, लंब होती है, और थीटा के संलग्न भुजा क्या होती है, आधार, और कर्ण सेम रहेगा। और कॉस में क्या देता है, कॉस में देता है आधार बटा कर्ण, कर्ण तो सेम ही रहेगा ए और ए बी, और आधार क्या रहेगा, थीटा के सम्मुख भुजा लंब होती, आधार रहेगा बी सी, बी और सी, आधार क्या रह गया बी सी। तो ए बी और ए बी तो कैंसिल हो गया, तो यहाँ आ गया A C by B C, A C by B C, A C by B C यानी कि ए सी बाई बी सी। तो हम लिख सकते हैं angle of A is equals to angle of B. यहाँ प्रूफ हो गया कि एंगल ए और एंगल बी बराबर है, एंगल ए और एंगल बी बराबर है, ये आपका आंसर हो गया।
ए बी से ए बी कटा, ए सी बराबर ए बी, ए सी क्या है, ए सी बराबर बी सी। जब ये दोनों भुजाएँ समान है तो एंगल भी इक्वल्स हो गए, एंगल ए बराबर angle of B. Question number seven देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है कॉट थीटा बराबर seven by eight. Cot theta आपके पास सेवन बाई एट है तो तो फर्स्ट क्वेश्चन ये फाइंड करना है और सेकंड कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकालिए। तो कॉट आप आपके पास दिया है तो कॉट से आपके पास एक, पहले तो आप क्वेश्चन को समझ ले, कॉट आप कॉट थीटा आपके पास है तो कॉट में क्या देता है, कॉट टेन देता है आपका, लाल बट्टा कक्का से टेन क्या देता है, एल अपॉन ए, तो कॉट देगा ए अपॉन एल। तो इसमें से आपको ए अपॉन एल आधार भी और लंब मिल गया, आपको कर्ण फाइंड करना है। कॉट थीटा की इससे कर्ण आपको फाइंड करना है, कर्ण आपको मिल जाएगा चित्र ड्रॉ करके, तो आपको ये सब वैल्यू मिल जाएगी जो इसका पार्ट है फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। तो यही इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Question number seven, question number seven क्या है, कॉट थीटा बराबर seven by eight, cot theta बराबर सेवन बाई एट। तो कॉट थीटा बराबर जो सेवन बाई एट है तो कॉट में क्या वैल्यू देता है, टेन। जब इससे पहले जब लाल बटा कक्का करते हो आप तो टेन आपको वैल्यू देता है आधार लंब बटा आधार, टेन क्या देता है लंब बटा आधार, तो कॉट जस्ट उसका उल्टा देगा आधार बटा लंब। कॉट क्या देगा जस्ट उल्टा आधार बटा लंब। तो आप देखोगे इसमें जब डायग्राम ड्रॉ होगा तो ये हो गया डायग्राम, थीटा के लिए बोल रहा है, तो इसमें कुछ भी वैल्यू रख सकते हो आप, ए रख दो, बी रख दो, सी रख दो, ये नाइन्टी डिग्री का है, इसके लिए पूछा गया इसने यहाँ पे। तो आपके पास आधार कितना है, आधार आपके पास सेवन है, लंब कितना है, लंब आपके पास एट है, आपको ए सी निकालना है, यानी कि आपको कर्ण निकालना है। तो आप देख सकते हो त्रिभुज ए बी सी में, आप त्रिभुज ए बी सी में कर रहे हो, पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय से अब पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे, पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर यानी कि ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ए सी का स्क्वायर सेम रहेगा क्योंकि हमने इसे फाइंड करना है। ए बी का स्क्वायर सात का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर क्या रहेगा, बी सी है आठ तो आठ का स्क्वायर, तो ए सी का स्क्वायर सात का जब वर्ग खुलेगा सात से तो उनपचास, आठ का चौंसठ, जोड़ दो नौ चार तेरह का तीन, हासिल एक दस अरे ग्यारह एक सौ तेरह। तो ए सी जब आपके पास मिलेगा, ए सी का स्क्वायर ए सी, अब स्क्वायर में अब इसको अंडर रूट में एक सौ तेरह, तो आपके पास ए सी निकल गया, यानी कि कर्ण आपके पास निकल गया under root one hundred thirteen, under root one hundred thirteen. अब आपके पास वन वन हंड्रेड थर्टीन निकल गया आपके पास ए सी। अब आपको जो पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट वो आपको सॉल्व करना है। पार्ट जो पूछा गया पार्ट है आपके पास, One plus sine of theta one minus sine theta upon में one plus cos theta one minus cos theta. ठीक है गाइज़, तो आप देख सकते हो आपसे साइन और कॉस से यहाँ पे पूछा गया, तो आप यहाँ पे साइन निकाल सकते हो एक बार, क्योंकि आपको साइन थीटा पूछा गया। जब आप साइन थीटा निकालोगे तो आप इस फॉर्म इसी, इसी जो डायग्राम है इससे ही निकालोगे। साइन क्या देता है, लंब बटा कर्ण। तो लंब क्या है इसमें, लंब आठ है, लंब बटा कर्ण क्या है एक सौ तेरह। कॉस क्या देगा, कॉस ऑफ थीटा। कॉस क्या देगा, कॉस देगा आधार बटा कर्ण। आधार क्या है सात, कर्ण क्या है one, one hundred thirteen under root में। फिर एक दूसरा सेकंड क्वेश्चन में कॉट पूछा गया तो कॉट भी फाइंड कर लेते। कॉट थीटा, कॉट थीटा क्या होता है, sine cos tan cot. Cot theta just उल्टा होगा, कॉट थीटा क्या होगा जस्ट उल्टा टेन का। तो कॉट थीटा क्या होगा, सात बटा आधार बटा लंब, आधार बटा लंब सात बटा आठ। तो हम फर्स्ट जो फर्स्ट पार्ट है उसको सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पार्ट वन, इसको आप देख सकते हो ये एक फार्मूला बन रहा है A plus B A minus B का। तो आप लिख सकते हो one minus sine square theta upon में one minus cos square theta. आपको समझ आ गया होगा कि one plus sine, sine theta one minus sine theta, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है। ए प्लस बी का जो A square minus B square जब खुलता है तो A, A sorry A square minus B square का फॉर्मूला है A plus B A minus B, यानी कि one square minus sine square theta का फार्मूला है one plus sine, sine theta one minus sine theta. वो सेम वही नीचे है one square minus cos square theta का one plus, one plus cos theta one minus sine theta. तो आपको ये वैल्यू ये आपके पास फाइंड हो गया। तो आप इसमें वैल्यू रख दो one sine square theta, sine की वैल्यू क्या है eight upon under root of thirteen का होल स्क्वायर पूरा एक बट्टे एक माइनस कॉस की वैल्यू क्या है सात बट्टा अंडर रूट ऑफ एक सौ तेरह का होल स्क्वायर। ठीक है गाइस, अब आप इसको आगे कर लो यहीं पे कि वन माइनस आठ का स्क्वायर अठारह चौंसठ, तेरह का एक सौ तेरह का जब स्क्वायर होगा तो स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा, तो आएगा इस टाइप से एक सात का सात सात है उनपचास, सात का वर्ग उनपचास, under root, under root sorry square से अंडर रूट कट जाएगा तो यह सिंपल आएगा एक सौ तेरह। सिंपल क्या आएगा एक सौ तेरह। तो आप समझ रहे होगे स्क्वायर ये आठ बटे अंडर रूट एक सौ तेरह स्क्वायर में था, जब आठ का स्क्वायर खुला चौंसठ, अंडर रूट एक सौ तेरह का वर्ग है तो स्क्वायर से अंडर रूट काट देगा, जो स्क्वायर है वो अंडर रूट को काट देगा और एक सौ तेरह आएगा। <clears throat> तो आपके पास क्या था, आपके पास है एक सौ तेरह, आप ऊपर गुना करोगे माइनस ऑफ चौंसठ बट्टे में एक सौ तेरह ही रहेगा। यहाँ पे सात सत्तर उनपचास आएगा, सॉरी यहाँ पे भी सेम एक सौ तेरह आएगा। एक सौ तेरह माइनस सात सत्तर उनपचास बट्टा एक सौ तेरह। तो आप समझ रहे हो एक सौ तेरह से ये कट, ये ये और ये कट हो जाएगा, तो आपके पास आएगा एक सौ तेरह में चौंसठ गया, तेरह में से चार गया, तेरह में से चार गया, कितना बचा नौ। यहाँ बचा तेरह में से चार गया नौ, यहाँ बचा दस, दस में छः गया चार, दस में छः गया चार, तो बचिए उन उनपचास और एक सौ तेरह में से उनपचास गया चौंसठ। तो आपको फर्स्ट का आंसर मिल गया उनपचास बाई चौंसठ। अब पार्ट सेकंड में पूछा गया आपको, पार्ट सेकंड में क्या पूछा गया, पार्ट सेकंड में कॉट ऑफ स्क्वायर का थीटा, कॉट स्क्वायर का थीटा, कॉट स्क्वायर थीटा पूछा गया आपको पार्ट सेकंड में। तो कॉट में क्या वैल्यू दी थी, कॉट में दी थी, कॉट की क्या वैल्यू थी, कॉट थीटा की वैल्यू थी seven by four. Cot theta की वैल्यू क्या है seven by four, seven by sorry eight, seven by eight का होल स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब आपको इसका वर्ग करना है, तो सात सत्तर उनपचास, आठ आठ है चौंसठ। तो ये आपके दोनों पार्ट के आंसर मिल गए, सेम सेम है। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number eight. Question number eight है, यदि थ्री कॉट ए बराबर फोर है, आपके पास थ्री कॉट ए बराबर फोर है, ये question same question number five four की तरह है जिसे आपको बनाना है, जो आपने क्वेश्चन नंबर फोर में इजीली समझा होगा। तो क्वेश्चन नंबर एट में सेम है, थ्री कॉट ए बराबर फोर, तो जांच कीजिए। तो आपको इसमें आपको जांच करनी है कि one minus tan square theta upon one plus tan square theta बराबर cos square A, sorry A है, cos square A minus sine square A है या नहीं, तो आपको फाइंड करना है। तो पहले आपको कॉट, कॉट में आपको जो वैल्यू देगा उसकी वजह से आपने तीसरी जो कर्ण या लंब, लंब आधार होगा उसको फाइंड करना है। कॉट आपके पास दिया है, तो आपको उसके बाद आपको इसमें वैल्यू रख के इन दो को, इन दोनों के मान इक्वल्स आने चाहिए, तब आपकी जांच होगी। तो question number eight, question number eight है थ्री कॉट ए, तो आपने क्वेश्चन नंबर फोर में भी देखा होगा, तो कॉट ऑफ ए करेंगे और फोर अपॉन ये तीन गुना में, तो यहाँ चले जाएगा बट्टे में, तो देंगे इस टाइप। कॉट क्या वैल्यू देता है, टेन का उल्टा टेन देता है, लंब बटा आधार। कॉट क्या देगा, कॉट देगा आधार बटा लंब। कॉट क्या देगा? आधार बटा लंब, क्योंकि लाल बटा कक्का से एल ए एल लाल बटा कक्का के के ए कक्का, तो लाल बटा कक्का से क्या देता था? लंब बटा लंब बटा आधार टेन देता था, और कॉट दे दिया जस्ट उसका उल्टा आधार बटा लंब। तो इसकी जब आप आधार बटा लंब कर दिया तो आपको यहाँ पे फिर से एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे जो इस टाइप से यहाँ पे ए एंगल ऑफ ए के लिए कर रहे हो आप, एंगल ऑफ ए और ये बी, ये हो गया सी। तो एंगल ऑफ ए आधार कितना आपका चार, लंब कितना आपका तीन। यहाँ पे भी आपको कर्ण निकालना है, क्या निकालना है? कर्ण। तो आप देख सकते हो त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस परिमेय, पाइथागोरस परिमेय से पाइथागोरस परिमेय क्या देती है? कर्ण का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर। कर्ण का स्क्वायर यानी कि ए सी का स्क्वायर आपको फाइंड करना है, ए बी का स्क्वायर चार का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, चार का वर्ग होता है सोलह, तीन का वर्ग होता है नौ, टोटल हो गया पच्चीस, यानी कि ए सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर बराबर पच्चीस। ए सी निकालोगे आप, स्क्वायर को उधर अंडर रूट में भेजा पच्चीस, अंडर रूट ऑफ पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, तो ए सी आपके पास फाइंड हो गया पाँच, यानी कि पाँच आपके पास कर्ण मिल गया। जब आपके पास कर्ण पाँच मिल गया, इसके बाद आप इजीली जो आपको पूछा गया क्वेश्चन में पूछा गया उसको आप लिख सकते हो। क्वेश्चन में क्या पूछा गया आपको? One minus tan square theta, तो आप क्वेश्चन यहाँ लिख सकते हो one minus tan square A upon one plus tan square A is equals to cos square A minus sine square A, cos square A minus sine square A. उससे पहले आपको जो टेन, टेन, टेन ए और टेन ए कॉस साइन इसकी वैल्यू आपको निकालनी होगी, तो आप निकाल सकते हो। साइन की क्या वैल्यू देगा इस जो डायग्राम इससे, साइन ऑफ ए, साइन क्या देता है? लंब बटा कर्ण, तो लंब क्या है इसमें? लंब तीन है बटा कर्ण क्या है? पाँच, साइन हो गया। कॉस ऑफ ए, कॉस क्या देता है? आधार बटा कर्ण, आधार कितना है? चार, कर्ण सेम है। टेन, टेन ए क्या देगा? टेन देगा लाल बटा कक्का से एल अपॉन ए, यानी कि लंब बटा आधार, लंब कितना है? तीन, लंब बटा आधार दे दिया, लंब बटा आधार, ठीक है। अब आप इन वैल्यू को इसमें पुटअप कर सकते हो, तो वन माइनस टेन, टेन क्या देता है? थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर One plus three upon four का होल स्क्वायर, कॉस क्या दे रहा है? फोर अपॉन फाइव का whole square, cos four upon five minus sine क्या दे रहा है? थ्री अपॉन फाइव का होल स्क्वायर। सेम सेम आना चाहिए गाइस, तब आपके पास ये क्वेश्चन राइट होगा। तो ये हो गया वन माइनस नाइन बट्टे सिक्सटीन, वन प्लस नाइन बट्टे sixteen is equals to sixteen बड़े ट्वेंटी फाइव माइनस तीन तीन नौ बाई पच्चीस। तो आप देख सकते हो, पीछे करेंगे हम इसको तो ये हो जाएगा सोलह एकम सोलह हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह माइनस नौ बाई सोलह, सोलह माइनस नौ बाई सोलह, और इधर सॉरी यहाँ प्लस का है सोलह, तो ये सोलह माइनस नौ कॉमन लेंगे पच्चीस, सोलह माइनस नौ कॉमन लेंगे पच्चीस, सोलह माइनस नौ और हर समान थे तो कॉमन ले लिया, पच्चीस क्या था हर तो समान था कॉमन ले लिया, सोलह में से नौ गया, सोलह में से नाइन जब माइनस हो गया तो कितना बचेगा आपके पास, बचेगा कितना सात बाई सोलह बट्टे सोलह और नौ पच्चीस बाई सोलह, सोलह में से नौ गया सात बाई पच्चीस। तो ये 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 इस टाइप से गुना करेगा और ये इस टाइप से गुना करेगा, ठीक है। जब आप इसको कर करके देख लेते एक बार कि सत्रह गुणा सोलह, सोलह गुना पच्चीस बराबर सात बट्टा पच्चीस, तो सोलह से सोलह कट, यहाँ आया सात बट्टा पच्चीस बराबर सात बटा पच्चीस। तो ये हो गया आपका आंसर कि हाँ है, ये दोनों क्या है इक्वल्स टू है। सत्यता की जांच होगी seven by seven by twenty five है, सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, कोण बी क्या है समकोण है, समकोण होता है जो नब्बे डिग्री का होता है, समकोण है। यदि टेन ए टेन ए आपके पास दिया है one upon under root of three, तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो इसमें दो पार्ट्स है, पार्ट ए पार्ट सेकंड। तो आपके पास त्रिभुज को ड्रॉ करना है, टेन टेन से आपको लंब बटा कर्ण लाल बटा कक्का से जो भी आपके पास फाइंड होगा उसमें आपको थर्ड भुजा निकालनी है और उसके बाद आपको ये सब जो आपके पास पार्ट दिए उनकी वैल्यू निकल जाएगी। तो आप क्वेश्चन नंबर नाइन देखोगे।
टेन ए आपके पास दिया है, टेन क्या होता है? लंब बटा आधार होता है, लाल बटा कक्का से टेन क्या होता है? लंब बटा आधार, यानी कि एल अपॉन ए। तो आपको इसको ड्रॉ करना है, एल लंब कितना हो गया? लंब हो गया एक, आधार कितना हो गया? Under root of three, under root of three. तो ए सी निकालना है आपको। आप लिख सकते हो त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में पी टी यानी कि पाइथागोरस परिमेय, पाइथागोरस परिमेय क्या होगी? ए सी का स्क्वायर बराबर बी सी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। ए सी आपको फाइंड करना, बी सी कितना है आपके पास? एक का स्क्वायर प्लस ए बी आपके पास अंडर रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर, वो एक का स्क्वायर एक ही होता है। और मैंने आपको कितने बार कहा जब भी अंडर रूट होगा तो उसका जब स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर अंडर रूट को कट करके अंदर जो वैल्यू होगी वो सेम देगा, तो ये हो गया फोर। जब आप ए सी का स्क्वायर करोगे तो ए सी जो है वो अंडर रूट ऑफ फोर में देगा। जब, और ये भी चीज़ समझने वाली है, जब अंडर रूट ऑफ फोर है, जैसे under root of fifteen, under root of twenty five है, तो ये वर्गमूल होता है किसी का, जैसे कि under root of four two का क्या है? वर्गमूल है, दो दूना चार। तो आपके पास कर्ण निकल गया दो, कर्ण निकल गया दो। अब आपके पास जो पार्ट है उसमें आपके पास कुछ पूछा गया, उसको हम पहले फाइंड करेंगे। तो साइन ऑफ ए पूछा गया है, साइन ए का मतलब थीटा के सम्मुख <clears throat> साइन क्या देता है? लंब बटा कर्ण। लंब कितना है? एक, कर्ण कितना है? दो, ठीक है। साइन के बाद इसमें कॉस सी पूछा गया, cos of C, cos of C के लिए आपके पास डायग्राम चेंज होगा। सी के लिए पूछा गया यानी कि थीटा ऑफ सी, थीटा के सम्मुख भुजा क्या होगी? लंब। <clears throat> कर्ण सेम रहेगी, थीटा के सम्मुख भुजा लंब हो जाएगी, थीटा के सम्मुख भुजा लंब, तो इससे ध्यान रहे लंब होता है। और कॉस क्या देता है? आधार बटा कर्ण, तो आधार कितना होगा? एक, एक बट्टा दो। और कॉस ऑफ ए क्या देगा? Cos of A, cos A के लिए, कॉस ए के लिए लंब क्या है? एक है, तो कॉस क्या देता है? आधार बटा कर्ण, तो आधार कितना है? अंडर रूट ऑफ थ्री, कर्ण कितना है? दो। कॉस के बाद फिर दे रहा है ये sine of C, sine C के लिए दे रहा है, साइन सी क्या है? साइन सी, साइन क्या देता है? लंब बटा कर्ण, थीटा के सम्मुख भुजा क्या होती है? लंब। सी के लिए लंब क्या हो गया? तीन, लंब बटा कर्ण, तो हो गया इस टाइप से। तो फर्स्ट जो पार्ट है, फर्स्ट पार्ट में आपको यही सब जो मैंने यहाँ वैल्यू निकाली है उसी के, उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन है कि sine of A cos of C plus cos of A और साइन ऑफ सी, ये चारों जो है वो मैंने यहाँ निकाल के दिए है। अब आप इनकी वैल्यू इसमें पुट कर सकते हो, आप इजीली निकाल सकते हो। साइन ए की वैल्यू क्या है? One by two, cos C की value one by two, cos A की value under root three by two, cos sorry sine C की value under root three by two. तो आप इसकी जब इंटू करेंगे तो वन बाई फोर देगा, अंडर रूट से अंडर रूट कट हो जाएगा, थ्री देगा, थ्री बाई फोर देगा। तो ये यहाँ पे जब वैल्यू देगा तो देगा हर समान है, वन प्लस थ्री यानी कि four by four is equals to ये दे दिया वन, ये हो गया इसका आंसर। तो आप इसका आंसर हो गया, जो फर्स्ट पार्ट आपने इजीली करा, इसका सेकंड पार्ट है वो भी आपको इन सब वैल्यू से ही निकलेगा। कॉस ए, कॉस ए उसमें पूछा गया कॉस, जैसा कि आप देख सकते हो उसमें पूछा गया है सेकंड पार्ट में कॉस ए, आपके पास कॉस ए की वैल्यू है, हाँ कॉस ए है, आपके पास कॉस सी, कॉस सी की वैल्यू है, माइनस लगा के साइन ए की वैल्यू है, कॉस साइन, साइन सी की वैल्यू है। तो सेकंड जो पार्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सेकंड पार्ट है वो आप खुद से ट्राई करें और इजीली हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज एक पी क्यू आर जिसमें कोण क्यू समकोण है, कोण क्यू समकोण बोला है, एंगल ऑफ जो क्यू है वो नब्बे डिग्री का और इसमें P R plus Q R, P R और क्यू आर कितना है पच्चीस सेंटीमीटर है, जो उसकी भुजा पी आर और क्यू आर उनका योग जो है पच्चीस सेंटीमीटर, और पी क्यू की जो एक पी क्यू भुजा है उसके पाँच सेंटीमीटर है, और इसमें साइन पी और कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करना है। तो क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। तो आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन में आपके पास पी क्यू आपके पास दिया है, पी क्यू कितना है पाँच सेंटीमीटर, आपके पास पी क्यू है पाँच सेंटीमीटर, आपके पास पी, पी आर और क्यू आर आपके पास क्या है पच्चीस सेंटीमीटर। <clears throat> तो आपको इसको इक्वेशन फर्स्ट बनानी है, जो आपके पास P R plus Q R है बराबर जो पच्चीस है उसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाओ। इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाई आपने तो आप इसमें देख सकते हो कि अब आप इस, इस क्वेश्चन से पाइथागोरस प्रमेय का फॉर्मूला लगाओगे। पाइथागोरस प्रमेय क्या, क्या देगा इस, इस उससे हम लिख सकते हैं त्रिभुज पी क्यू आर में पी टी यानी कि पाइथागोरस प्रमेय से, पी टी क्या है पाइथागोरस थ्योरम पी टी से, तो हम देख सकते हैं कर्ण का स्क्वायर यानी कि पी आर का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर पी क्यू का square plus sorry P Q तो आधार हो गया, पी, पी, पी क्यू आधार का स्क्वायर और क्यू आर लंब का स्क्वायर। तो पी आर का स्क्वायर आपके पास पी आर का स्क्वायर निकालोगे आप, पी आर का स्क्वायर सेम रहेगा, इसे आपने फाइंड करना है। पी क्यू का स्क्वायर सेम, पी क्यू का स्क्वायर आपके पास दिया है पाँच सेंटीमीटर, पी क्यू का स्क्वायर कितना है पाँच स्क्वायर प्लस क्यू आर, क्या है क्यू आर का स्क्वायर। तो आप देखेंगे इसमें पी आर का स्क्वायर बराबर पाँच का हो जाएगा पच्चीस प्लस क्यू आर का स्क्वायर। तो अब इसमें पी आर का स्क्वायर क्यू आर इधर माइनस को जाएगा क्यू आर का स्क्वायर बराबर पच्चीस, ये आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड बन गई, पी आर का स्क्वायर माइनस क्यू आर का स्क्वायर बराबर पच्चीस।
अब आपके पास दो इक्वेशन दो इक्वेशन बनी है आपकी। जो इक्वेशन नंबर टू है, ये एक फार्मूला ड्रॉ कर रहा है कि P R square minus Q R square यानी कि A square minus B square. क्या फार्मूला ड्रॉ कर रहा है? A square minus B square बराबर ए प्लस बी और ए माइनस बी। ये एक फार्मूला ड्रॉ कर रहा है ये वाला। तो आप लिख सकते हो पी आर का स्क्वायर, पी आर का sorry P R plus Q R, क्योंकि आपके पास ये जो क्वेश्चन है इस रूप का आपको इस रूप में लिख रहा है P R plus Q R, P R minus Q R बराबर पच्चीस। तो आप देखेंगे इसमें आपके पास एक वैल्यू क्वेश्चन नंबर जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट है उसमें P R plus Q R पच्चीस है, P R plus Q R कितना है पच्चीस है। तो आप लिख सकते हो पच्चीस, यहाँ लिख सकते हो P R minus Q R बराबर पच्चीस, P R minus Q R कितना है पच्चीस। अब ये गुना में इधर जाके भाग में चले जाएगा तो क्या आ जाएगा P R minus Q R, पच्चीस से पच्चीस कट होके ये बन जाएगा वन, पच्चीस से पच्चीस जब कट हो जाएगा क्या बन जाएगा वन। तो यहाँ पे आप इक्वेशन नंबर टू, सॉरी आपने यहाँ पे मिस्टेक की है कुछ, इक्वेशन नंबर टू आपको ये ड्रॉ करनी है, इक्वेशन नंबर टू आपकी ये ड्रॉ होगी, क्योंकि ये तो आपको ये जो आपका क्वेश्चन है ये तो आपको कंपलसरी चल ही रहा है। इक्वेशन नंबर टू आपकी यहाँ ड्रॉ होगी, इक्वेशन नंबर वन। अब आप लिख सकते हो समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक व समीकरण दो से, तो आप लिख देख सकते हो P R plus Q R समीकरण एक है बराबर पच्चीस और समीकरण दो क्या है P R minus Q R बराबर एक। तो आप इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगी कट, ये हो जाएगा टू पी आर, सॉरी हो जाएगा टू पी आर बराबर छब्बीस। तो पी आर कितना निकल जाएगा छब्बीस बाई दो, तो हो जाएगा थर्टीन। तो आप लिख सकते हो पी ऑफ आर बराबर थर्टीन। तो आपको पी आर निकल गया थर्टीन। तो आप ड्रॉ कर सकते हो पी आर, यानी कि कर्ण आपके पास तेरह फाइंड हो गया। अब आपके पास जब पी आर निकल गया तो आप इसकी वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में रखो, चाहे टू वन में रखो, सॉरी चाहे टू में रखो। तो इक्वेशन नंबर टू में रखते हो, टू क्या है P R minus Q R, P R minus Q R बराबर वन है इक्वेशन नंबर टू। इसमें हमने इसकी वैल्यू रखनी, तो पी आर कितना है तेरह माइनस क्यू आर बराबर एक, तो माइनस क्यू आर इधर ही रहेगा सेम, और ये हो जाएगा वन प्लस का तेरह इधर जाके माइनस का तेरह, क्या देगा वैल्यू माइनस ऑफ क्यू आर बराबर माइनस ऑफ बारह। तो कट कट क्यू आर कितना दे दिया, क्यू आर दे दिया बारह। तो आपके पास यहाँ पे क्या निकल गया, क्यू आर। क्यू आर आपके पास क्या था, कर्ण, सॉरी क्यू आर आपके पास था लंब, तो आपके पास क्यू आर भी यहाँ पे फाइंड हो गया। तो इस क्वेश्चन में आपको साइन पी और कॉस पी और टेन पी आपको पूछा गया है, साइन पी, कॉस पी और टेन पी। तो आप इसमें, इसमें जो आपके पास ये क्वेश्चन है आप यहाँ पे लिख सकते हो। इस क्वेश्चन के बना के जो आपको पूछा गया, आपको पूछा गया साइन ऑफ पी और कॉस ऑफ पी और टेन ऑफ पी, ये आपको पूछा गया। तो sine P, tan P, cot P, P के लिए पूछा गया तो पी ऑलरेडी थीटा के उसमें है, तो साइन क्या देता है, लंब बटा कर्ण, लंब क्या है बारह, कर्ण क्या है तेरह, लंब बटा कर्ण। सॉरी आप इसे यहाँ ना करके, इसे आप यहाँ ना करके आप पूरा यहीं करें कि साइन पी आपके पास सिंपल इसने सिर्फ पूछा है साइन पी, तो आप साइन पी देख रहे हो तो साइन पी क्या होता है, लंब बटा कर्ण, लंब कितना बारह, कर्ण कितना तेरह, तो ये आपके सीधा आंसर होगा बारह बाई तेरह। फर्स्ट आंसर। सेकंड पूछा गया है कॉस ऑफ पी, इसको मैं जो यहाँ कर रहा था वही आपको, जो मैं यहाँ कर रहा था वही आपको नीचे कर, नीचे करके दिखा रहा हूँ। ये सिर्फ इसका आंसर है, यहाँ पे थोड़ा रफ हो रहा था ये। तो कॉस पी पूछा गया है, कॉस पी क्या देता है, आधार बाई आधार बटा कर्ण, तो आधार कितना है कॉस पी के लिए, आधार बटा कर्ण, आधार कितना है पाँच, पाँच बटा तेरह, आधार कितना हो गया पाँच बटा तेरह। और क्या पूछा है, और पूछा tan of P, tan P जो मैं यहाँ पे कर रहा था ये रफली, टेन पी क्या देता है, टेन देता लंब, लाल बटा कक्का, टेन क्या देता है L A L A L, लाल बटा कक्का, यानी कि लंब बटा आधार, लंब कितना है, लंब है बारह, आधार कितना पाँच, तो हो गया बारह बाई बारह बटे पाँच। ये आपके आंसर्स हो गए। जो।